गाइस India और Bangladesh के बीच इस वर्ल्ड कप के सुपर एट का जो मैच खेले जाने वाला है, मतलब गाइस IND vs BAN के बीच जो आज का मैच होने वाला है उसके बारे में गाइस मैं आपको इस वीडियो में डिटेल प्रेडिक्शन देने वाला हूँ। देखिए गाइस India अपना लास्ट मैच अफगानिस्तान से बहुत ही आसानी से विन करके आया और अगर India इस वाले मैच को जीत जाता है तो उसकी सेमीफाइनल की राह लगभग पक्की सी हो जाएगी। अब गाइस आज का जो मैच खेला जाएगा वो खेला जाएगा एंटीगुआ में। अब यहाँ का पिच कैसा होने वाला है, यहाँ पर कौन सा बैट्समैन और कौन सा बॉलर ऐसा है जो आपको पिक करके चलना है, वो गाइज मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ। साथ में इस मैच से रिलेटेड आपको सारी इन्फॉर्मेशन इस वीडियो में मिल जाएगी, चाहे आप ग्रैंड लीग की team बना रहे हो या स्मॉल लीग की team बना रहे हो। आप अगर ये पूरा वीडियो वॉच कर लेते हो ना तो आपको कहीं भी दिक्कत नहीं आने वाली, इसलिए आपको इस वीडियो को कंप्लीट वॉच करना है। साथ में गाइज ये वाला जो मैच है वो खेला जाएगा sir Vivian Richards stadium North Sound Antigua में। अब एंटीगुआ का पिच कैसा है, यहाँ पे कौन सा प्लेयर परफॉर्म करता है, ये सारी चीजें अभी आपको आगे पता लगने वाली है। उससे पहले गाइज आपको बता दूं, India और अफगानिस्तान का जो लास्ट मैच हुआ था उस वाले मैच में गाइज मैंने बोला था आपको अर्शदीप सिंह और हार्दिक पांड्या और फैजल हक फारूकी के बारे में कि इन तीनों प्लेयर्स को पक्का से रख लेना। और मैंने जो अपनी टेलीग्राम पे आप लोगों को team शेयर की थी उस team में मेरा हार्दिक पांड्या कैप्टन था और अर्शदीप सिंह मैंने वाइस कैप्टन किया था और काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस अपना उस वाले मैच में भी रहा। तो ऐसे ही विनिंग अगर आपको आज के मैच में भी करनी है तो ये पूरा वीडियो आपको लास्ट तक देखना पड़ेगा। साथ में गाइज आपको बता दूं IND vs BAN की जो आज के मैच की मैं आपको team prediction देने वाला हूं, इसमें गाइज देखिए तीन प्लेयर है India के, ये लगभग आपको सभी की team में मिलेंगे। कौन कौन से, एक तो हार्दिक पांड्या, एक जसप्रीत बुमराह और एक अर्शदीप सिंह। अब सबसे बड़ा प्रश्न उठता है कि अगर इसी में से ही अपन किसी को कप्तान वाइस कप्तान बनाएं, क्योंकि बहुत सारे लोग हार्दिक पांड्या को भी बना रहे हैं कप्तान वाइस कप्तान, तो क्या ये आज के मैच के लिए बेस्ट होगा, वो भी आपको इस वीडियो में पता लगेगा। साथ में आपको बताऊंगा इन तीन प्लेयर्स के अलावा बाकी के आठ प्लेयर्स ऐसे कौन से हैं जो आज के मैच में आपको पिक करने चाहिए। उसमें खास तौर से Bangladesh के प्लेयर जो India के अगेंस्ट बहुत अच्छा करते हैं उनको मैं आपको अपनी team में रखेंगे, कौन से प्लेयर है वो भी अपन देखने वाले हैं। उससे पहले गाइस मैं आगे बढ़ूं उससे पहले आप मेरे sure expert support YouTube channel को पक्का से सब्सक्राइब कर लेना। नीचे सब्सक्राइब का बटन दिया हुआ है ताकि आपको सारी इंफॉर्मेशन आने वाले मैचों के अपडेट्स नोटिफिकेशन आपको मिलते रहे। और Telegram channel sure expert support को भी आप पक्का से ज्वाइन कर लेना। इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में कमेंट सेक्शन में टॉप पे मैंने लिंक पिन किया हुआ है, जहां पे मैंने हार्दिक पांड्या कप्तान और अर्शदीप सिंह वाइस कप्तान किया था। तो बहुत सारे लोगों ने मेरी team कॉपी की थी और अच्छी विनिंग करके गए। अगर आपने मिस कर दिया तो टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लेना, लिंक डिस्क्रिप्शन और कमेंट में टॉप पे पिन किया हुआ है। और साथ में अगर आप वीडियो पे लाइक करोगे जब तो बहुत अच्छा भाई को लगेगा ही, तो लाइक भी आप पक्का से कर देना।
अब सबसे बड़ा प्रश्न उठता है कि क्या India और Bangladesh की प्लेइंग इलेवन में कोई चेंज होगा और नहीं होता है तो क्या प्लेइंग इलेवन होने वाली है, वो अपन देखते हैं। अगर India की बात करूं तो रोहित शर्मा के साथ विराट कोहली गाइज ओपन करेंगे, बट India के लिए जो सबसे बड़ा कंसर्न ये है कि विराट कोहली की फॉर्म अभी तक ऐसी उस लेवल पे आई नहीं जिस लेवल के ये प्लेयर है, तो हो सकता है आज के मैच में यशस्वी जायसवाल से ओपन करा लिया जाए रोहित शर्मा के साथ और विराट कोहली को नंबर तीन पे भेज दिया जाए, जो कि उनके लिए सबसे अच्छी पोजीशन है। ऐसा चेंज हो सकता है। वैसे कुलदीप यादव के लिए मैंने आपको बोल दिया था लास्ट मैच में कि वो डेफिनेटली आने वाले हैं सिराज को रिप्लेस करके। इसके अलावा ऋषभ पंत, सूर्य कुमार यादव, शिवम दुबे की फॉर्म भी थोड़ा सा कंसर्न है क्योंकि फॉर्म उतनी अच्छी चल नहीं रही शिवम दुबे की। इसके अलावा हार्दिक पांड्या, जडेजा, अक्षर पटेल, अर्शदीप सिंह, कुलदीप यादव, बुमराह। तो यहाँ पर केवल चेंज होगा ना तो एक ही चेंज हो सकता है कि शिवम दुबे की जगह जायसवाल आ जाए और विराट कोहली नंबर तीन पे आए। बाकी जिस तरीके से India विनिंग जोन में है, मुझे लगता नहीं है रोहित शर्मा ज्यादा कोई बदलाव करने वाले हैं इस वाले मैच में भी। इसके अलावा Bangladesh की प्लेइंग इलेवन की मैं बात करूं तो तंजीद हसन के साथ लिटन दास आएंगे गाइज ओपन करने। इसके बाद एन शांतो, रिशाद हुसैन, ते हृदय, शाकिब उल हसन, महमूदुल्लाह, मेहदी हसन, तस्कीन अहमद, तंजीम हसन, शाकिब और मुस्तफिजुर रहमान। अब देखिए India वैसे स्ट्रॉन्ग साइड है, ज़्यादातर लोग सब India के ही प्लेयर्स के पिक करेंगे, बट Bangladesh के भी आपको कुछ प्लेयर्स रखने पड़ेंगे। अब गाइज आपको बता दूं IND vs BAN के बीच जब भी मैच होता है ना, तब कुछ प्लेयर है दोनों टीमों में जो खास तौर से काफी अच्छा करते हैं। और आज के मैच के जो बॉलर्स आपको पिक करने हैं वो आप दे-, देखेंगे, अभी पिच रिपोर्ट में आपको दिखाऊंगा, उसके अकॉर्डिंग आप पिक करेंगे तो एक सही बॉलर आप पिक कर पाएंगे। इसलिए कंप्लीट वीडियो देखना, आपको हर चीज पता लगेगी। अदरवाइज लास्ट मैच में अगर आपका लॉस हुआ तो इस मैच में भी हो जाएगा। बस पूरा वीडियो देखोगे तो आराम से विनिंग हो जाएगी। अब बात आती है India और Bangladesh की तरफ से आज के मैच के जो बॉलर है ना वो कौन-कौन से है जो कंप्लीट ओवर्स भी कर सकते हैं और जो डेथ में बॉलिंग कराएंगे पंद्रह से बीस ओवर्स में। तो अगर मैं India की तरफ से बात करूं तो जसप्रीत बुमराह, अर्शदीप सिंह, कुलदीप यादव, ये मुझे लग रहा है अपने कंप्लीट ओवर्स करेंगे, लगभग बारह ओवर ये कर देंगे। इसके अलावा हार्दिक पांड्या को भी बॉलिंग मिल जाएगी और जडेजा को भी मिल जाएगी, मतलब दो दो ओवर का स्पेल ये दोनों करा देंगे। और अक्षर पटेल मुझे लग रहा है अपने कंप्लीट ओवर्स कर सकते हैं क्योंकि काफी अच्छी बॉलिंग कर रहा है कंटिन्यू इस वर्ल्ड कप में। और जो डेथ की बॉलिंग है ना पंद्रह से बीस वाली, वो करेंगे जसप्रीत बुमराह और अर्शदीप सिंह। अर्शदीप सिंह को लास्ट मैच में आपने देखा था पूरी विकेट जो मिले ना वो डेथ में आकर ही मिले, इसलिए मैं हमेशा कहता हूँ जो पंद्रह से बीस ओवर्स में बॉलिंग करता है ना वो बहुत इंपॉर्टेंट बॉलर होता है। इसके अलावा Bangladesh की तरफ से मेहदी हसन, तस्कीन अहमद, मुस्तफिजुर रहमान, रिशाद हुसैन, ये इनके कंप्लीट ओवर्स करने वाले बॉलर है जो लगभग कर सकते हैं। जो रिमेनिंग ओवर है वो शाकिब उल हसन, महमूदुल्लाह, तंजीम हसन शाकिब करेंगे। अब देखिए तंजीम हसन शाकिब इनका बहुत ही अच्छा फास्ट बॉलर है, अगर इसको स्टार्टिंग ओवर्स में विकेट्स मिल जाते हैं जब तो ये ओवर्स कंप्लीट करेगा, अदरवाइज फिर एक दो ओवर का स्पेल इसको मिलने वाला है। और जो डेथ की बॉलिंग है ना पंद्रह से बीस वाली, वो करेंगे मुस्तफिजुर रहमान, रिशाद हुसैन और तस्कीन अहमद। अब यहाँ पे गाइस देखिए India के बॉलर्स तो आप इजीली पिक कर लोगे, बट सबसे बड़ा प्रश्न है कि बांग्लादेश की तरफ से अपन आज के मैच में कौन सा बॉलर पिक करें जो आपके लिए बेस्ट हो सकता है, क्योंकि मुस्तफिजुर रहमान भी एक क्वालिटी बॉलर है, रिशाद हुसैन भी एक क्वालिटी स्पिनर है जो काफी अच्छी बॉलिंग कर रहा है, तस्कीन अहमद भी काफी अच्छा कर रहा है और शाकिब उल हसन भी एक ऐसा बॉलर है, इसका कभी भरोसा नहीं है कब ये फॉर्म में आ जाए, और साथ में एक बैट्समैन भी अच्छा है क्योंकि एक टॉप क्लास ऑलराउंडर है। तो इनमें से आपको बड़े कंफ्यूजन है तो सारे कंफ्यूजन मैं आपके क्लियर करूंगा, बट गाइज इस वीडियो पे आप पक्का से लाइक कर देना, क्योंकि लाइक में आपने बहुत कंजूसी कर दी है। मैं बोलता नहीं हूं तो आप करते भी नहीं हो, इसलिए पक्का से लाइक कर देना। नीचे लाइक का बटन दिया हुआ है, जाके दबा देना। अब बात आती है guys Vivian Richards stadium Antigua का पिच कैसा होने वाला है, यहाँ का सरफेस कैसा है, उसके अकॉर्डिंग अपन बॉलर्स या बैट्समैन का सिलेक्शन करेंगे। तो आपको बता दूं इस वाले वेन्यू पर गाइस अभी तक 11 मैच हुए हैं और 11 में से 6 मैच तो उसने जीते जिसने पहले बैटिंग की है, 5 मैच उसने जीते हैं जिसने सेकंड बैटिंग की है, और एवरेज स्कोर आप देख सकते हैं लगभग 114 का है। तो इस वाले वेन्यू पर देखिए वैसे तो India स्ट्रॉन्गेस्ट साइड है, अब India चाहे बाद में खेले पहले खेले कोई मैटर करेगा नहीं, मुझे लग रहा है India इजीली मैच विन कर जाएगा। बट इस वाले सरफेस पे गाइस आपको एक अच्छा बैटिंग पिच देखने को मिल सकता है, बट पिच थोड़ा सा स्लो रहेगा जैसा लास्ट मैच का था, और फास्ट बॉलर्स के साथ साथ स्पिनर्स काफी इफेक्टिव हो सकते हैं इस वाले पिच पर, क्योंकि वेस्ट इंडीज के जितने ग्राउंड है ना वहां पे स्पिनर्स आपको इफेक्टिव दिखेंगे दिखेंगे। तो स्पिनर्स को रखना आपके लिए बहुत जरूरी है। अब आज के मैच में किसको रखना है वो अभी सब आपको वीडियो में आगे पता लगने वाला है। इसके अलावा गाइस आपको बता दूं इस वाले वेन्यू पर अभी जो लास्ट तीन मैच खेले गए ना उनमें कैसा कैसा स्कोर बना है। तो यहाँ पे अब देखिए 19 जून 2024 को मैच हुआ था साउथ अफ्रीका और यूएसए के बीच। साउथ अफ्रीका ने पहले बैट करके 194 बनाए थे, यूएसए ने 176 ही बना पाया, और इस वाले मैच में पेसर्स को 6 विकेट मिले, स्पिनर्स को 4। तो ये स्पिनर्स वाला पोर्शन है ना, ये थोड़ा सा दिमाग में लेके चलना। इसके अलावा 15 जून 2024 को इसी वर्ल्ड कप में मैच हुआ इंग्लैंड नामीबिया के बीच। इंग्लैंड ने 122 बनाए, नामीबिया 84 ही बना पाया। इस वाले मैच में पेसर्स को 5, स्पिनर्स को 1 विकेट मिला। और यहाँ पे आप देख सकते हैं 14 जुलाई 2021 का मैच है ओमान और इंग्लैंड के बीच। ओमान 47 रन पे ऑल आउट हो गया, इंग्लैंड ने 50 रन बना दिए, पेसर्स को 8, स्पिनर्स को 4। तो कहीं ना कहीं स्पिनर्स तो इफेक्टिव रहने वाले हैं। बस थोड़ा सा क्या है यहाँ का वेदर है ना, ओवरकास्ट कंडीशन है, बारिश की संभावना बनी रहती है, तो इस वजह से हो सकता है पेसर्स को थोड़ा एक्स्ट्रा हेल्प भी मिल जाए, खास तौर से जो फर्स्ट इनिंग में बॉलिंग करेगी उस टीम को स्टार्टिंग 6 ओवर्स में। ये चीज भी आप दिमाग में लेके चलना।
इसके अलावा India और Bangladesh का गाइस देखिए एक बड़ा मैच है सुपर एट का वर्ल्ड कप का। तो My11Circle ऐप पे आप शानदार मेगा ग्रैंड लीग खेल के एक करोड़ रुपए का कैश प्राइज विन कर सकते हो। अगर आपकी बेस्ट टीम होती है और आपकी किस्मत साथ देती है तो आप डेफिनेटली विन कर सकते हो। और My11Circle ऐप की जो मेगा ग्रैंड लीग है गाइज वो फोर्टी नाइन रुपीज की होती है। बट अगर आप मेरे स्पेशल लिंक से My11Circle ऐप को डाउनलोड करते हो, जो डिस्क्रिप्शन में कमेंट सेक्शन में मैंने जो टॉप पे लिंक पिन किया हुआ है, वहां से जाके आप ऐप को डाउनलोड करते हो। डाउनलोड करने के एक घंटे के अंदर अंदर अगर आप मेगा ग्रैंड लीग ज्वाइन करते हो तो 49 की मेगा गाइज आपको एक रुपए की मिल जाएगी और उसमें भी आपको पांच टीम का ऑफर है। मतलब आपको केवल पांच रुपए देने, पांच रुपए में पांच टीम के साथ आप मेगा ग्रैंड लीग ज्वाइन कर सकते हो, जहां पे रैंक वन पर एक करोड़ का कैश प्राइज है। और मैं तो कहता हूं रैंक वन पे भी नहीं आए, टॉप हजार में भी आ गए ना तो भी पांच रुपए जो आपके लगे हैं ना उससे डबल ट्रिपल क्या दस गुना बीस गुना बन के आएंगे, इसलिए पक्का से ज्वाइन कर लेना। और दूसरा गाइज एक चीज बता दूं, ये ऑफर नए यूजर्स के लिए, तो अगर आपने पहले से ऐप को डाउनलोड कर रखा है तो परेशान मत होइए, अपने फ्रेंड रिलेटिव उनका मोबाइल लो, उससे रजिस्टर करके ज्वाइन कर लेना। बट पक्का से कर लेना, डिस्क्रिप्शन और comment पे मैंने लिंक दिया हुआ है, टॉप पे पिन किया हुआ है, वहां से जाके डाउनलोड करके ज्वाइन करना है। और गाइस जब My11Circle ऐप को आप डाउनलोड कर लो और अपना पहला डिपॉजिट मारो ना, तो वहां पे मेरा कोड जरूर डाल देना। कोड क्या है, एक्सपर्ट तेईस, ये आपके स्क्रीन पे दिख रहा है, E X P E R T तेईस। ये कोड डालोगे तो जितना अमाउंट आप डिपॉजिट करोगे उसका ट्वेंटी परसेंट एक्स्ट्रा मिल जाएगा। दो सौ पे दो सौ चालीस, पाँच सौ पे छह सौ। तो पक्का से ये कोड जरूर डाल देना जब भी आप पहला डिपॉजिट मारो। एक करोड़ का कैश प्राइज है, पंद्रह सौ का बोनस है। But My11Circle ऐप पे थोड़ा सा वित्तीय जोखिम इंक्लूड है, कृपया अपने रिस्क पर खेले, संभल के खेले। अब सबसे बड़ा प्रश्न उठता है कि India और Bangladesh का जो आज का मैच है, इसमें जो अपने को ग्यारह प्लेयर्स पिक करने हैं, तो उसको मैं सेक्शन वाइज आपको बताता हूं कि विकेट कीपर से किसको रखना है, बैटिंग बॉलिंग ऑलराउंडर से किसको पिक करना है, और फिर फाइनल टीम आपको बना के दूंगा और कप्तान वाइस कप्तान भी बताऊंगा। इसलिए पक्का से गाइज आपको पूरा वीडियो लास्ट तक देखना है। तो सबसे पहले विकेट कीपर सेक्शन में अगर अपन देखें तो India की तरफ से आएंगे ऋषभ पंत, नंबर तीन पे खेल रहा है, लेफ्ट हैंडेड बैटर है और बहुत ही अच्छे फॉर्म में। और Bangladesh के अगेंस्ट रिकॉर्ड भी अच्छा है, तीन मैच चालीस रन, मतलब उतना अच्छा रिकॉर्ड तो नहीं है गाइस, तीन मैच में खाली चालीस रन ही बनाए, मतलब आप देखिए बारह तेरह का ही एवरेज है। <clears throat> बट अगर इस एवरेज पे अपन जाते हैं ना फिर तो ड्रॉप करेंगे। बट मेरे अकॉर्डिंग ऋषभ पंत की जो अभी करंट फॉर्म है ना वो बहुत जबरदस्त चल रही है, तो मेरे हिसाब से आपको रखना चाहिए। और लास्ट तीन मैचों में आप देखिए बीस अठारह बयालीस, तो कहीं ना कहीं डेफिनेटली अच्छा पिक है।
लिटन दास जो कि ओपन करेगा। लिटन दास का गाइस देखिए वैसे करंट फॉर्म आप देखोगे तो लास्ट तीन मैचों में कुछ खास नहीं है, सोलह दस एक। पर लिटन दास के साथ क्या है, जब India के अगेंस्ट मैच होता है ना तब इसका रिकॉर्ड थोड़ा बेटर हो जाता है। India के अगेंस्ट इसने आप देखिए सात मैच खेले, एक सौ सत्तावन रन बनाए छब्बीस के एवरेज से। तो कहीं ना कहीं आज के मैच में लिटन दास आपके लिए एज ए डिफरेंशियल पिक बन सकता है, जो आप ट्राई करना चाहो डेफिनेटली रख सकते हो लिटन दास को। बाकी ऋषभ पंत को तो डेफिनेटली पिक करना ही है, बट लिटन दास भी कहीं ना कहीं बेटर कर सकता है। India के अगेंस्ट रिकॉर्ड ठीक ठाक है लिटन दास का। बैटिंग सेक्शन में India की तरफ से देखिए ऊपर के जो तीन बैटर है ना, ये रखने ही पड़ेंगे। अब विराट कोहली का वैसे करंट फॉर्म अच्छा नहीं है, but Virat Kohli last match में भी देखिए यहाँ पे आप देखिए चौबीस रन बनाए थे, थोड़ी ठीक ठाक बैटिंग थी। बट विराट कोहली के साथ सबसे अच्छी चीज क्या है कि जब वो बांग्लादेश के अगेंस्ट खेलता है ना, तो विराट कोहली का रिकॉर्ड बहुत डिसेंट है। बांग्लादेश के अगेंस्ट पांच मैच 193 रन 96 का एवरेज है, तो ये एवरेज कहीं ना कहीं बहुत जबरदस्त है। तो मुझे लग रहा है विराट कोहली आज के मैच में या तो सेंचुरी या हाफ सेंचुरी लगा सकता है। उम्मीद करते हैं अपन विराट कोहली भी फॉर्म में आ जाए, ताकि जब सेमीफाइनल और फाइनल के मैच हो तो वहां पे विराट कोहली की नीड बहुत ज्यादा होगी, क्योंकि प्रेशर बहुत ज्यादा होगा, टीमें बड़ी स्ट्रांग आती है, तो कहीं ना कहीं अच्छा करना जरूरी है। इसके अलावा रोहित शर्मा ओपन करेगा, लास्ट तीन मैचों में आठ तीन तेरह। तो रोहित शर्मा का फॉर्म भी गाइस देखिए एवरेज रहता है, ज्यादा मैचों में रन बहुत कम बनाता है, कभी बनाता है फिर फ्लॉप चल जाता है। वैसे बांग्लादेश के अगेंस्ट इसका भी एवरेज देखोगे तो थर्टी एट का है। सूर्य कुमार यादव गाइस एक अलग ही रंग में लग रहे हैं, ऐसा लग रहा है ये वानखेड़े स्टेडियम में खेल रहे हो, क्योंकि बहुत ही अच्छी फॉर्म में लग रहा है। लास्ट दो मैचों में 53 और 50 किए और एक मैच 30 रन बनाए बांग्लादेश के अगेंस्ट। देखिए मेरे अकॉर्डिंग India के है ना, ये ऊपर के तीन बैटर आपको रखने पड़ेंगे आज के मैच में। कौन कौन? एक तो रोहित शर्मा, विराट कोहली और एक सूर्य कुमार यादव। ये तीन मेरे अकॉर्डिंग इंपॉर्टेंट है, और चौथा हो जाएगा ऋषभ पंत। तो कहीं ना कहीं ऊपर के बैटर आपको रखने पड़ेंगे, क्योंकि कहीं ना कहीं अगर मैच फंसता है तो सूर्य कुमार यादव भी इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। तो आप डेफिनेटली इन तीनों को लेके चलिए। इसके अलावा अगर मैं बांग्लादेश की बैटिंग सेक्शन की बात करूं तो बांग्लादेश की तरफ से अगर इस वर्ल्ड कप में आप ओवरऑल फॉर्म वाला प्लेयर देखोगे तो वो है टी हृदय, जो कि मिडिल ऑर्डर में आके खेलता है नंबर पांच पे। अभी ऑस्ट्रेलिया के अगेंस्ट इसने बहुत अच्छी बैटिंग की थी, चालीस रन बनाए थे, जहां पे पूरा बांग्लादेश बिखर गया था, वहां पे हृदय ने काफी अच्छी बैटिंग की। और एन शैंतो ने भी लास्ट मैच में इकतालीस बनाए, नंबर तीन पे खेलेगा। बाकी मुझे नहीं लगता ये India के अगेंस्ट कुछ खास करने वाला है, क्योंकि India की बॉलिंग इतनी ज्यादा स्ट्रांग है कि पहले तो बुमराह अर्शदीप सिंह से निपटो और वो जाते हैं तो फिर अक्षर पटेल, जडेजा, कुलदीप यादव जैसे स्पिनर है जो जीने नहीं देंगे। तो कहीं ना कहीं हार्दिक पांड्या भी बहुत अच्छी फॉर्म में है, तो मुश्किल लग रहा है। और तंजीद हसन जो कि ओपन करेगा, अभी लास्ट दो मैचों से जीरो रन पे आउट हो रहा है, तो फॉर्म बिल्कुल अच्छा नहीं है। तो यहाँ पर आपको बांग्लादेश की तरफ से मेरे अकॉर्डिंग जो आपको बैटर पिक करना चाहिए वो है टे हृदय। बाकी शैंतो को लेना चाहो ले सकते हो, बट मैं आपको बोलूँगा इनके बैट्समैन की जगह आप एक एक्स्ट्रा बॉलर पिक कर लेना, क्योंकि बॉलर कहीं ना कहीं एक विकेट निकाल के ले गया ना तो इनके तीस रन के बराबर हो जाते हैं पॉइंट, इसलिए आप बॉलर पे ज्यादा फोकस करके चलो। India के ऑलराउंडर्स में देखिए मैक्सिमम ऑलराउंडर आज के मैच में भी पिक होंगे। हार्दिक पांड्या तो सबसे बड़ा प्रश्न है कि team में तो रखना ही है, कप्तान बनाए कि नहीं बनाए, उसका आंसर मैं आगे करूँगा। बाकी हार्दिक पांड्या का फॉर्म आप देखिए, चार मैच पाँच विकेट है बांग्लादेश के अगेंस्ट और रिकॉर्ड बहुत अच्छा चल रहा है। अभी करंट फॉर्म बहुत जबरदस्त चल रही है, आप देखिए बत्तीस रन दो विकेट, सात रन दो विकेट, तो हार्दिक पांड्या डेफिनेटली अच्छा कर रहा है, बैटिंग से भी बॉलिंग से भी शानदार फॉर्म में है। रविंद्र जडेजा को भी लास्ट मैच में एक विकेट मिला, बाकी बांग्लादेश के अगेंस्ट इसको अभी तक तीन ही विकेट मिले हैं। तो जडेजा का फॉर्म उतना अच्छा नहीं चल रहा जिस तरीके का फॉर्म रहता है। जडेजा से जो बैटर कर रहा है ना वो है अक्षर पटेल, ये कहीं ना कहीं गाइस रविंद्र जडेजा को रिप्लेस करता हुआ दिख रहा है। और लास्ट तीन मैचों में आप देखिए बारह रन एक विकेट, एक विकेट, बीस रन एक विकेट, मतलब जब जब अक्षर पटेल को मौका मिल रहा है ना तब तब अच्छा कर रहा है अपनी बैटिंग से बॉलिंग से, डेफिनेटली क्वालिटी स्पिनर है। और शिवम दुबे गाइस मुझे उतना कोई खास पिक लग नहीं रहा, क्योंकि ना तो बैटिंग से ना बॉलिंग से कुछ खास कर रहा है, बट शिवम दुबे मुझे लग रहा है अगर आज के मैच में खेलता है तो ग्रैंड लीग के लिए एज ए डिफरेंशियल पिक बन सकता है, क्योंकि बांग्लादेश उतना ज्यादा स्ट्रॉन्ग साइड है नहीं, तो कहीं ना कहीं शिवम दुबे के बल्ले से रन बनते हुए दिख सकते हैं। तो डेफिनेटली आप फोकस करिए खास तौर से My11Circle ऐप की मेगा ग्रैंड लीग पे, जहां पे पांच team तो आपको पांच रुपए में मिल ही रही है, तो वहां पे एक team में आप शिवम दुबे को लेके कप्तान भी कर सकते हो। डेफिनेटली जीएल के लिए क्वालिटी प्लेयर बन सकता है शिवम दुबे। बांग्लादेश के ऑलराउंडर्स पे आप थोड़ा फोकस करिएगा, क्योंकि बैट्समैन मेरे को लगता नहीं उतना खास करेंगे, पर ऑलराउंडर कहीं ना कहीं मैच फंसेगा तो स्कोर को लेके जाएंगे एक लेवल तक। शाकिब उल हसन India के अगेंस्ट सात मैच छह विकेट है, बाकी लास्ट तीन मैचों में अगर आप शाकिब का परफॉर्मेंस देखोगे तो बेटर है। लास्ट मैच को छोड़ दो, उससे पहले सत्रह रन दो विकेट चौसठ रन, तो शाकिब डेफिनेटली आप रख सकते हो। और आप चाहो तो इसको वाइस कप्तान भी बना सकते हो, क्योंकि आपको बैटिंग बॉलिंग दोनों साइड से कंट्रीब्यूशन दे सकता है शाकिब। महमूदुल्लाह भी इनका काफी ज्यादा सीनियर बैटर है, साथ में बॉलिंग से भी एडवांटेज देता है। बाकी India के अगेंस्ट विकेट तो इसको दो ही मिले, पर रन एक सौ पिचासी बनाए। लास्ट दो मैचों में केवल पंद्रह रन बनाए हैं, तो महमूदुल्लाह का फॉर्म भी ठीक ठाक ही चल रहा है। और रिशाद हुसैन इनका सबसे ज्यादा क्वालिटी स्पिनर है, मैं आपको बोलूंगा डेफिनेटली इसको रख लेना team में, क्योंकि ये एक दो विकेट निकाल के ले सकता है। और लास्ट तीन मैचों में आप देखिए पांच विकेट प्लस तेरह रन। और मेहदी हसन की फॉर्म उतने कुछ खास चल नहीं रही, कहीं ना कहीं स्ट्रगल है। तो बांग्लादेश की तरफ से देखिए आज के मैच के लिए जो बैटर है ना वो है शाकिब प्लस रिशाद, ये दोनों मेरे हिसाब से क्वालिटी स्पिनर है, आप रखिए। बाकी महमूदुल्लाह को आप ग्रैंड लीग में डिफरेंशियल रख सकते हो, जैसे आपने शिवम दुबे को जीएल में ट्राई किया है वैसे महमूदुल्लाह को कर सकते हो, या फिर मेहदी हसन को कर सकते हो। ग्रैंड लीग के लिए ये ओपन रहेंगे, ये प्लेयर्स आपके लिए बेटर पिक बनने वाले हैं।
गाइस वीडियो को कंप्लीट वॉच किया करो। आप क्या करते हो, फाइनल टीम देखते नहीं हो और उसके बाद फिर आपका लॉस हो जाता है, इसलिए कंप्लीट देखना। और कप्तान वाइस कप्तान भी मैं बताऊंगा, वो भी आप देखना किसको पिक करना है, इसलिए पूरा वीडियो देखिए। बॉलिंग सेक्शन में India की तरफ से देखिए तीन बॉलर है, इसमें दो तो मैंने डिफॉल्ट पिक बना रखा है। कौन कौन? अर्शदीप सिंह और बुमराह। अर्शदीप सिंह लास्ट तीन मैचों में आठ विकेट ले जा चुका है, एक जबरदस्त बॉलर बनता जा रहा है India का, लेफ्ट लेफ्ट आर्म बॉलर और शानदार बॉलिंग करता है। और बुमराह देखो तो लास्ट मैच में तीन विकेट, इसकी बॉलिंग अभी तक किसी को समझ में आ नहीं रही क्योंकि कभी फास्ट करता है, कभी यॉर्कर, कभी स्लो बाउंसर, Bangladesh वालों को भी हिला देगा ये। और कुलदीप यादव पहला ही मैच खेला, आते ही दो विकेट। तो ये तीन बॉलर्स की तिगड़ी आपकी team में होनी चाहिए, कुलदीप यादव, जसप्रीत बुमराह और अर्शदीप सिंह। आज का मैच गई जितना आसान दिखता है ना फैंटेसी के पॉइंट पे, उतना आसान है नहीं। आज के मैच में कप्तान वाइस कप्तान या एक प्लेयर भी गलत पिक हो गया ना, आपकी रैंक चल जाए, क्योंकि लगभग सभी की team सेम सी आने वाली है, इसलिए ढंग से आपको दिमाग से खेलना है। Bangladesh की बॉलिंग में देखिए मुस्तफिजुर रहमान जो कि इनका सबसे सीनियर और क्वालिटी बॉलर है, अभी लास्ट दो मैचों में चार विकेट ले जा चुका, बट India के अगेंस्ट को नौ मैचों में चार ही विकेट मिला है। तस्कीन अहमद, ये फॉर्म अच्छी लग रही है, तेरह रन, बारह रन, एक विकेट, दो विकेट, तो थोड़ा बहुत बैटिंग से भी कंट्रीब्यूट कर रहा है और बॉलिंग ठीक ठाक कर रहा है। और तंजीम हसन शाकिब जो कि एक शानदार बॉलर है, लास्ट तीन मैचों में आठ विकेट है, बट तंजीम हसन शाकिब को भी आप रख सकते हो। तो आप Bangladesh के मैंने इन तीन में से कौन सा बॉलर रखा है वो आपको फाइनल team अभी दिखाऊंगा तब बता दूंगा। बट इस वीडियो पे लाइक पक्का से कर देना सभी भाई, जो भी वीडियो देख रहा है लाइक डेफिनेटली कर देना अगर अभी तक नहीं किया है। अब देखिए India और Bangladesh के बीच इससे पहले जो मैच हुआ था तब कुछ प्लेयर है जो कुछ बॉलर्स के अगेंस्ट में फंसते हैं। अब जैसे रोहित शर्मा मुस्तफिजुर रहमान के अगेंस्ट में इकतालीस बॉलों पे दो बार आउट हो चुका है, तो हो सकता है पावर प्ले में रोहित शर्मा जल्दी आउट हो जाए मुस्तफिजुर रहमान के अगेंस्ट में, क्योंकि अच्छा स्विंग होता है इसका बॉल, तो डेफिनेटली एक रिस्की चॉइस है। महमूदुल्लाह को चहल बीस बॉलों पे दो बार आउट कर चुका है, पर महमूदुल्लाह भी राहत की सांस ले सकता है क्योंकि चहल मुझे नहीं लगता खेलेगा, कुलदीप यादव को ही प्रायोरिटी दी जाएगी, तो ये वाला बैटल आप ड्रॉप कर सकते हो। India की तरफ से आज के मैच में बदलाव की अगर संभावना देखते हैं तो यशस्वी जायसवाल को आज के मैच में मौका मिल सकता है अगर विराट कोहली को नंबर तीन पे लाया जाता है। मुझे लगता है ऐसा होना चाहिए क्योंकि पोजीशन बेस्ट होती है। लास्ट दो मैचों में 42 45 कर रखा है, तो जायसवाल आ सकता है रोहित शर्मा के साथ ओपन करने। और इसके अलावा बाकी और कोई चेंज की रेड है नहीं, बाकी team काफी बैलेंस लग रही है, बस एक थोड़ा सा ओपनिंग और ये शिवम दुबे वाला थोड़ा कंसर्न है, बाकी कोई कंसर्न नहीं है। Bangladesh की तरफ से आज के मैच में बदलाव आपको देखने को मिल सकते हैं। एक तो यहाँ पे सौम्य सरकार की वापसी हो सकती है जो कि बैटिंग बॉलिंग दोनों कंट्रीब्यूट कर सकता है। जाकिर अली को बुलाया जा सकता है, थर्टी का एवरेज है टी ट्वेंटी में, एज ए ग्रैंड लीग के लिए डिफरेंशियल बन सकता है। शोरीफुल इस्लाम खेल सकता है, फास्ट बॉलर है। तनवीर इस्लाम, हसन महमूद, इसमें से अगर कुछ भी बदलाव होता है तो मैं अपने टेलीग्राम पे आपको शेयर करूँगा, इसलिए वहाँ पे आप एक्टिव रहना भाई। डिस्क्रिप्शन कमेंट पे मैंने लिंक दिया हुआ है, क्लिक करके ज्वाइन कर लो अगर अभी तक नहीं किया है तो। अब IND vs BAN की आज के मैच की जो मैंने फाइनल टीम बनाई है गाइज, वो आप लोगों को दिखा देता हूँ, ध्यान से देख लेना क्या टीम बनाई है। और दो टीम बनाई है, दोनों टीमें आपको दिखाऊँगा। पहली टीम थोड़ी सेफ है, दूसरी टीम थोड़ी सी रिस्की है, बट डिफरेंशियल हो सकती है। जैसे लास्ट मैच में दूसरी टीम में मैंने सूर्य कुमार यादव को पिक किया था और काफी अच्छी वो टीम गई, इसलिए दोनों को ध्यान से देख लेना। पहली दिखा रहा हूं, इसमें पूरी India ओरिएंटेड टीम है। ऋषभ पंत विकेट कीपर में रख लिया, विराट कोहली, सूर्य कुमार यादव, रोहित शर्मा, मैंने कहा था तीनों को रखना पड़ेगा। और यहाँ पे टी हृदय, मैं अभी करंट फॉर्म पे जा रहा हूं तो टी हृदय की करंट फॉर्म अच्छी है बांग्लादेश साइड से। ऑलराउंडर में हार्दिक पांड्या, अक्षर पटेल के साथ शाकिब उल हसन को रखा है, क्योंकि शाकिब भी एक क्वालिटी प्लेयर है, बड़े मैचों का प्लेयर है, अच्छा कर सकता है। और बॉलिंग सेक्शन में जसप्रीत बुमराह, अर्शदीप सिंह तो डिफॉल्ट है, और एक यहाँ पे रखा है रिशाद हुसैन को। अब यहाँ पे आप क्या कर सकते हो, रिशाद हुसैन की जगह कुलदीप यादव को रख सकते हो। अब कुलदीप यादव को अगर आपको टीम में रखना है तो या तो अक्षर पटेल को ड्रॉप करिए अपनी टीम से, या सूर्य कुमार यादव या टे हृदय में। बट कुलदीप यादव भी कहीं ना कहीं क्वालिटी बॉलर है, विकेट निकाल के दे सकता है, तो आप उसको भी डेफिनेटली पिक करके चल सकते हो। दूसरी टीम गाइस मैं आपको बताऊं उससे पहले My11Circle ऐप के इस ऑफर का फायदा उठा लेना। 49 की मेगा एक रुपए में मिल जाएगी अगर एक घंटे के अंदर अंदर ज्वाइन करते हो। पांच टीम के साथ आप ज्वाइन कर सकते हो, मतलब आपके पांच रुपए लगेंगे मेगा ग्रैंड लीग ज्वाइन करने के। एक करोड़ का कैश प्राइज है, पक्का से ज्वाइन कर लेना डिस्क्रिप्शन और कमेंट के लिंक से। दूसरी टीम मैंने क्या बनाई है आपको दिखाता हूं। विकेट कीपर में ऋषभ पंत के साथ मैंने लिटन दास को रखा है, क्योंकि लिटन दास का मैंने आपको बताया था India के अगेंस्ट रिकॉर्ड थोड़ा बेटर है, तो जो भाई डिफरेंशियल जाना चाहता है वो लिटन दास को रख सकता है। रोहित शर्मा, विराट कोहली सेम। ऑलराउंडर में हार्दिक पांड्या, शाकिब उल हसन, अक्षर पटेल के साथ रविंद्र जडेजा को रखा है अगर कुछ बेटर करता है। जसप्रीत बुमराह, अर्शदीप सिंह और तंजीम हसन शाकिब। तंजीम हसन शाकिब एक ऐसा बॉलर है जो कहीं ना कहीं पावर प्ले में दो तीन विकेट निकाल सकता है, तो इसको मैंने यहाँ पे रखा है। बाकी कुलदीप यादव तो बेटर है ही। बाकी मेरी फाइनल टीम होगी वो तो मैं टेलीग्राम पे देता हूँ, जो मेरे यूजर्स वहाँ पे जुड़े हुए हैं उनको फाइनल टीम मिल जाती है और वो उस टीम के साथ जाके खेलते भी है और अच्छी विनिंग भी कर रहे हैं, तो आप भी पक्का ज्वाइन कर लेना। तो IND versus BAN World Cup match detail preview guys यहीं खत्म होता है। और आज के मैच का फ्री गिव अवे का प्रश्न है, कौन सा बैट्समैन आज के मैच में सबसे ज्यादा रन बना सकता है? आंसर आप कमेंट सेक्शन में जाके देना। आंसर देते समय लिखना है IND vs BAN, जो भी आंसर है जाके दे देना। तो गाइज मेरा वीडियो फुल इंफॉर्मेटिव था, एजुकेशन पर्पज से था। जाते जाते वीडियो लाइक कर जाना, चैनल सब्सक्राइब कर जाना और आपका प्यार ऐसे ही बनाए रखना। ठीक है भाइयों, आदाब, सत श्री अकाल और नमस्कार।